नमश्कार स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ पूजा आप देख रहे हैं दर नेटीजन न्यूज आईए रुक करते हैं आज की खास ख़बर की और शिया वक्फ बोट के पूर्व अध्यक्ष सेद वसीम रिजवी के खिलाफ देश भर सहत समूचे विश्व में मुस्लिम संगटन लाम बंद हो गए हैं इन दौर में भी वसीम रिजवी का खास विरोध किया जा रहा है यहां मुस्लिम संगटनों द्वारा लगातार प्रदर् बता दें कि मूल रूप से लखनव उत्तर प्रदेश के रहने वाले वसीम रिजवी द्वारा करोडों मुसल्मानों की धार्मिक भावनाओं को आहत पहुंचाने के लिए पवित्र धर्म गरंत कुरान शरीफ को अपमानित किया गया है जिसके बाद से ही रिजवी के में अर्बों मुसल्मानों द्वारा पढ़ा जाता है और इसलाम धर्म को मानने वाला कुरान शरीफ को अपनी जान से जादा प्यार करता है ऐसे में धार्मिक भावनाओं को आहत पहुंचा कर सामाजिक उम्माद पहलाने वाले वसीम रिजवी पर सक्षम धाराओं की तहत क इस दर्ज कर प्रक्रण दर्ज किया जाए एक प्रत्निति मंडल के द्वारा इसमें ग्यापन दिया गया है जिसे मुक्त और पर शेयद सीम रिजवी के विरुद्ध जिन्होंने कुछ आयतों के विरुद्ध टिपड़ी किये उनको हटाने को लेकर एक चिपड़ी किये उस जो थाकते हैं उनके हाथों का प्यादा है जिसका नाम वसीम रिजवी है वो अभी तक के इसलाम और इसलाम की मुद्बर तमाम शक्षियत के शान में कई बार गुस्तागियां करते हुए आया है लेकिन इस बार उसने तमाम हदों को पार करते हुए जो इसलाम का सबसे पव को फिलाने की देश के अमन और सुकुन और भाईचारे को तोड़ने की और मुलक में कहीं ना कहीं हालात खराब करने के जो तमाम धाराएं होती है उसके तए उस पर मुकदमा दर्ज किया जाए और उसको सही जो सजा है वो सही सजा दी जाए अगर सरकारे पिछली जो थी और जो प्रशाशन था पेले जब जब उसने हरकत की तब तब मुस्लिम समाज ने मांग की कि उसको सक्त सजा दी जाए अगर इसके पहले कदम उठा लिये जाती है तो शायद आज वो इस पी बड़ी नाकाबिल बरदास हरकत को नहीं करता लेकिन इस बार जो है हमने फिर मांग की है और अगर इस बार प्रशाशन कारवाई नहीं करता है तो हम जो एक सविधान ने अधिकार दिया एक आम नागरिक को कोर्ट में जाकर के एक सीधा मुकदमा दर्ज कर सकते हैं तो हम उस कदम का सारा लेकर के आगे कारवाई करेंगे आज हम आज हम आई हैं सरसे मलगत की हमने और जैसा कि आप पूरी हिंदोस्तान में पूरी दुनिया में एक बेचेनी है कि इसा पागल शख्स जिसे खिलाफ कई मरताब कारवाई की गई दरीदा देहन गुस्ताक कभी हमारे इसलाम पर कभी किताबों पर कभी नभी के सहाब पर तोहमत इर्जाम लगाता है और यह हकीकत में एक देहशत गर्द शख्स है यह इसला हमारे मुलकों में आपस में लोग लड़ते हैं इसला हमारे यह भी फितन लावाना चाहता है हम तो इससे बेजार हैं और गुजारिश करते हैं गुवर्मेंट से कि सख्स करवाई की जाएए और यह पागल है चाई है बागल को एतर रहे आप प्यक्ताहे समें कोई तर्मीम कोई तब्द्लिय करें अकूर्मा Bluetooth ऐल्ला को आर्या में कोई तब्द्ली आपक टक और पितन अरने ऑर हम मिद्सके दुश। करते हैं कि अल्ला इसके हिदायत दे और ये लो हिदायत एक से नहीं में नहीं नहीं है तो इस तरह नहीं हला को बबात फर्माएं फिलाल अब इक लिए बस अतना ही लगातार खबर उखलिया बनी रहीगा हमारे साथ नमशकार